हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं, हमारे पास ऑलरेडी कुछ कंपनीज के शेयर्स रहते हैं या फिर किसी पर्टिकुलर ग्रुप के शेयर्स रहते हैं। सो हम कह सकते हैं इस वीडियो के बाद हमारा कॉन्फिडेंस थोड़ा और भी बढ़ सकता है। दोस्तों, मैंने इससे पहले भी आप लोगों को कुछ बातें सिखाई है, जैसे कि कोई भी स्टॉक मार्केट में जो हमारा डिसीजन रहता है ना, वो किसके ऊपर रहना चाहिए, खुद के स्टडी के ऊपर रहना चाहिए। कोई भी बड़ा फिल्म स्टार, कोई भी बड़ा इन्वेस्टर, कोई भी बड़ा स्पोर्ट्स पर्सन किसी भी शेयर में निवेश करता है तो इससे हम लोगों ने क्या होना है, इन्फ्लुएंस नहीं होना है कि चलो उन्होंने भी खरीदा तो हम भी खरीदेंगे। क्योंकि आप सभी लोगों को पता है, बीच में मैंने एक वीडियो भी बनाया था जो बहुत ज़्यादा पॉपुलर भी हुआ था। अमिताभ बच्चन जी ने भी ऐसे ही शेयर्स खरीदे थे, पंद्रह लाख शेयर फोर्टी थ्री रुपीज़ पे, एंड उसके बाद उस शेयर का भाव क्या हो गया आप सभी लोगों को पता है। सो, जिन लोगों ने ये वीडियो देख लिया उन लोगों को पता है, जिन्होंने नहीं देखा तो लिंक ऊपर आई बटन पर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, जरूर इसको देख लेना। सो, ये मैं आप लोगों को क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि मैंने जैसे आपको कहा कि कभी भी इनको ब्लाइंडली फॉलो नहीं करना होता है। बट एक चीज़ हमेशा याद रखना कि अगर हम लोगों ने डिसाइड किया कि हमको एक डिसीजन यहाँ पे लेना है, इस पर्टिकुलर स्टॉक में हम लोग को निवेश करना है जो कि हम लोगों को अच्छा लग रहा है, राइट, तो आपका कॉन्फिडेंस ऑलरेडी अच्छा खासा बिल्ड हो रहा है। बट जब आप लोग कोई डिसीजन लेते हो एंड उसमें एडिशन कब हो जाता है, जब कोई बड़ा इन्वेस्टर आप ही के स्टॉक जो आपने जो खुद मेहनत करके यहाँ पे पिक किया था एंड बाद में न्यूज़ आ जाती है कि उन्होंने भी उसी शेयर में निवेश करने का डिसीजन लिया है या फिर उन्होंने बहुत बड़ी क्वांटिटी उसमें खरीदी है, तो हम लोग ज़रूर कह सकते हैं कि एक बहुत बड़ी पॉजिटिव साइन रहती है। हम इस डिसीजन की अगर हम लोग बात करें, ये जो सेकंड एग्जांपल मैं आपको बता रहा हूँ, इसमें आप लोग किसी से इन्फ्लुएंस नहीं हुए, इनफैक्ट आप लोगों ने खुद डिसीजन लिया एंड आप लोगों का कॉन्फिडेंस और बढ़ गया क्योंकि बड़े इन्वेस्टर ने आप ही के शेयर में निवेश किया है, राइट। तो ये सबसे पहले होना चाहिए कि आपका डिसीजन पहले आना चाहिए एंड उसके बाद अगर न्यूज़ आ जाती है तो बोलते हैं ना और भी ज़बरदस्त बात। सो दोस्तों, इसी से रिलेटेड ये वीडियो है एंड हम लोग कह सकते हैं कि इस ग्रुप से रिलेटेड जो ये शेयर्स रहने वाले हैं वो मैं बहुत वीडियोस बना चुका हूँ कि गजब का आप लोगों को यहाँ पे मोमेंटम यहाँ पे देने वाले हैं एंड और भी ये फ्यूचर में यहाँ पे चल सकते हैं। सो यहाँ पे हम लोग बात किससे की कर रहे हैं तो आप सभी लोगों को पता है यहाँ पे TATA ग्रुप, यस दोस्तों TATA ग्रुप की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो RATAN TATA आप सभी लोगों को पता है, तो इन्हीं से रिलेटेड जो TATA ग्रुप के जितने भी शेयर्स है उसमें हम लोग ऑलरेडी इन्वेस्ट करते हैं। बट उसमें अभी दोस्तों और कुछ न्यूज़ आ रहे हैं, तीन SHARES, यस दोस्तों तीन से चार SHARES की अगर हम लोग बात करें जहाँ पे Rakesh Jhunjhunwala की भी इन्वेस्टमेंट TATA SHARES में हम लोग को आते हुए देखने को ऑलरेडी यहाँ पे मिल चुकी है एंड आज हम लोग को और एक स्टॉक यहाँ पे जुड़ते हुए देखने को मिल रहा है। तो हम लोग इस तीन से चार स्टॉक्स की भी यहाँ पे बात यहाँ पे करने वाले हैं। कुछ होमवर्क मैं भी आप लोगों को यहाँ पे दे दूंगा तो आप लोग भी सर्च करके बता देना। बट हम लोग कह सकते हैं दोस्तों कि जैसे मैंने आपको कहा कि हम लोग कोई Rakesh Jhunjhunwala को फॉलो करके डिसीजन नहीं ले रहे, हम लोगों ने ऑलरेडी डिसीजन ले लिया था बट अभी हम लोगों को समझ में आ गया कि Rakesh Jhunjhunwala जी ने भी हम लोगों ने जो स्टॉक में एंटर किया था उसमें उन्होंने भी बड़ी पोजीशन उठा ली है। सो, तभी हम लोग कह सकते हैं कि हमारी स्टडी थोड़ी अच्छी लगती है एंड हम लोगों का कॉन्फिडेंस थोड़ा और भी बढ़ जाता है। एंड हम, मैं हमेशा आप लोगों को बता चुका हूँ कि TATA के शेयर्स जो रहते हैं उसमें एक ही चीज़ चाहिए, भयंकर पेशेंस, तो आप लोगों को RETURNS मिल ही जाएंगे। सो, आज के दिन की अगर हम लोग बात करें, 3 से 4 स्टॉक की मैं बात करने वाला हूँ। तो सबसे पहले Rakesh Jhunjhunwala जी ने यहाँ पे एंटर किया है तो TATA कम्युनिकेशन, यस दोस्तों TATA कम्युनिकेशन हज़ार रुपये के यहाँ पे। एंड अगर आप देखोगे आज के दिन लगभग 2.65% की जंप है एंड ये जंप देख लेना, बिल्कुल स्टॉक नॉर्मल चल रहा था एंड जैसे न्यूज़ आ गई क्या सडनली जंप हो गई। एंड हमेशा की तरह यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर ट्रैप हो गए होंगे, न्यूज़ चैनल के ऊपर न्यूज़ आ जाती है उसके बाद स्टॉक भाग जाता है एंड यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर को माल बेच के यहाँ पे वो प्रॉफिट बुक कर लेते हैं एंड रिटेल इन्वेस्टर फंस जाते हैं। सो, यही कहना चाहूँगा कि न्यूज़ तो गजब की है, लॉन्ग टर्म बेसिस के ऊपर इस स्टॉक के बारे में मैं ऑलरेडी आप लोगों को वीडियो बना के बता चुका हूँ। अगर आपको देखना है कि इस वीडियो मतलब इसके बारे में मैंने वीडियो कब बनाया था तो ऊपर आई बटन पे क्लिक करके आप देख सकते हो, पूरा 10 से 15 मिनट का वीडियो है, डिटेल में एक्सप्लेनेशन आप लोगों के सामने यहाँ पे कि मतलब कर लिया था। ऐसी कोई बात नहीं कि हम लोगों ने फर्स्ट टाइम इसके बाद यहाँ पे सुना है, 3 से 4 बार वीडियो इसके बारे में हो चुके हैं। सो TATA कम्युनिकेशन की बात करें दोस्तों तो ये स्टॉक है तो रिस्की, डेफिनेटली रिस्की है। ऐसी बात नहीं कि चलो Rakesh Jhunjhunwala RJ ने भी यहाँ पे एंट्री कर ली तो अभी हम लोग क्या कर लेते हैं, ब्लाइंडली फॉलो करते, बिल्कुल भी नहीं। जैसे मैंने कहा ना कि अगर आपने फर्स्ट एंट्री की है एंड अगर ये न्यूज़ आती है एंड आप फॉलो करते हो तो आप लोगों की स्टडी परफेक्ट है हम लोग बोल सकते हैं। अभी ये न्यूज़ सुन के अगर आप एंटर करोगे तो फिर आप लोग अटक सकते हो, राइट। ये हमेशा याद रखना, ये जो टेम्पररी स्केल के लिए आप डिसीजन लेते हो ना वो हमेशा महंगे पड़ जाते हैं। एंड आप देख सकते हैं इस न्यूज़ के बाद ट्वेल्थ जनवरी मतलब आज ही के दिन हम कह सकते हैं इस कंपनी में हम लोगों को ऑल टाइम हाई कह सकते हैं या फिर 52 एक हाई हम लोगों को अचीव होते हुए देखने को मिला है। 12 तारीख की बात करें तो 33-34% की डिलीवरीज देखने को मिल रही है। एंड आपको प्रूफ भी यहाँ पे दिखाना चाहूँगा, बीएसई के ऑफिशियल वेबसाइट पे है हम लोग यहाँ पे, मैंने अभी अभी यहाँ पे पीडीएफ ओपन कर लिया था, थोड़ा सा यहाँ पे सर्च करना पड़ सकता है। ठीक है, ये देखिए ये ओपन हो चुका है। TATA कम्युनिकेशन की मैं बात कर रहा हूँ, ये देखिए आपको नाम देखने को मिल जाएगा। तो इसको मैं थोड़ा जूम आउट कर लेता हूँ। बहुत बड़े बड़े शेयर होल्डर देखने को मिलेंगे, बट वो एज ए इंडिविजुअल है तो 2 लाख से ज़्यादा उनका नाम आप लोगों को मिल जाएगा। सो ये देख लेना, individual share capital excess of rupees 2 lakh. So उसमें देख सकते हैं झुनझुनवाला रेखा राकेश, ऑब्वियसली उन्होंने अपने वाइफ के नाम से यहाँ पे इन्वेस्ट किया है। एंड अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो आप नंबर ऑफ SHARES देख सकते हो कितने हैं, 32 लाख SHARES उन्होंने खरीदे, 32 लाख 687 SHARES उन्होंने यहाँ पे खरीदे हुए हैं। एक ही शेयर होल्डर है, हम लोग ऐसा भी यहाँ पे बोल सकते हैं। ये रुपीज़ नहीं है, मैं वापस कहना चाहूँगा ये नंबर्स है। रुपीज़ अगर आपको चाहिए तो मल्टीप्लाई बाय आप कर सकते हो 700 800 के आसपास, क्योंकि ये होल्डिंग अभी की नहीं होती है, वो पुराना डेटा रहता है। सो हम लोग ज़रूर कह सकते हैं कि इनका जो इन्वेस्टमेंट रहता है ना दोस्तों, ये कोई 1-2 महीने का या फिर 1-2 साल का भी नहीं होता है। इनका मिनिमम पीरियड ऑफ होल्डिंग होता है ना, वो कम से कम हम कह सकते हैं 7 से 8 साल का होता है।
तो हम लोग कह सकते हैं कि दोस्तों कि यहाँ पे हम लोग को कुछ ना कुछ फ्यूचर में अच्छी चीज़ें आती हुई भी देखने को मिल सकती है। अगेन डिस्क्लेमर देना चाहूँगा, ये न्यूज़ के चलते हम लोग एंट्री नहीं किए, पहले हमारे पास थोड़ा सा क्वांटिटी है इसके बारे में, तो अभी ये न्यूज़ थोड़ा सा पावर यहाँ पे दे रही है। मैं ये भी कहना चाहूँगा कि TATA कम्युनिकेशन के शेयर्स भी मेरे पास है, बट कम है, इतने ज़्यादा नहीं है, क्योंकि मैंने आप लोगों को खुद बताया कि यहाँ पे वॉलेटिलिटी आप देख सकते हो, चार्ट पैटर्न देख के अंदाज़ा आ जाता है। यहाँ पे स्टॉक खराब नहीं है बट रिस्की है, ये देखिए आप इजीली अंदाज़ा लगा सकते हो। तो ऐसे स्टॉक में मैंने क्या किया है, निवेश तो ज़रूर किया बट मिनिमम रखा है। मतलब जितना आप मेरा टीसीएस का शेयर होल्डिंग देखोगे या फिर अगर बात करें TATA कम्युनिकेशन देखोगे, राइट, बाकी के TATA के जितने भी शेयर्स हैं ज़बरदस्त। TATA कम्युनिकेशन बोल दिया if I am not wrong, तो मुझे ऐसा लगता है TATA कंज्यूमर की मैं बात यहाँ पे कर रहा था, गलती से शायद से मैंने कम्युनिकेशन बोला होगा, ऐसा मुझे लगा, तो कोई बात नहीं। TATA कंज्यूमर की बात मतलब एफएमसीजी की मैं बात कर रहा हूँ, वो शेयर्स है। सो ओवरऑल बताना चाहूँगा दोस्तों कि यहाँ पे RJ की यहाँ पे इन्वेस्टमेंट हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रहा है, इसी के चलते आज ये स्टॉक भागते हुए देखने को मिला है। सो RJ के स्टॉक्स अगर आप देखोगे TATA से जुड़े हुए बहुत सारे हैं, और एक है TATA मोटर्स, आप सभी लोगों को पता है TATA मोटर्स में आज भी हम लोग को लगभग साढ़े सात परसेंट की तेजी है। एंड इस तेजी के पीछे की वजह है दोस्तों J L R, Jaguar and Land Rover की कुल बिक्री देखोगे तो वहाँ पे इंपैक्ट ज़रूर है, बट रिटेल सेक्टर की अगर बात करें तो वहाँ पे इंप्रूवमेंट है एंड इसी के चलते हम लोग को ये तेज़ी भी यहाँ पे देखने को मिल चुकी है, राइट। सो TATA मोटर हम लोग ज़रूर कह सकते हैं। देखिए TATA के जितने भी शेयर्स होते हैं ना, मैं वीडियो बना चुका हूँ आपको कि पेशेंस चाहिए आपके पास, अगर आपके पास भयंकर पेशेंस है तो ये शेयर आपको अच्छे RTRNS ज़रूर देंगे और भरोसा भी होना चाहिए। मतलब बोलने के लिए सब बोलते हैं कि हम लोग होल्ड करेंगे पाँच साल दस साल, टाइप करने में क्या जाता है, हकीकत में जब आप होल्ड करते हो ना तब समझ में आ जाता है कि बाकी स्टॉक भाग रहे हैं, हमारा स्टॉक नहीं भाग रहा है। सो यही कहना चाहूँगा कि TATA मोटर्स भी अगर हम लोग बात करें तो अच्छा खासा यहाँ पे चल रहा है एंड तीन साल में इसको नियर बाय डेट फ्री करने की बात की है, उसके चलते हम लोग को और भी मोमेंटम देखने को मिल चुका है। ये देखना TATA के शेयर्स आज भी फिफ्टी टू वीक हाई पे देखने को मिल रहा है। TATA मोटर्स की मैं बात करूँ एंड यहाँ पे ज़्यादा हम लोग को डिलीवरीज फिलहाल यहाँ पे देखने को नहीं मिल रही है। एंड TATA मोटर्स की अगर हम लोग बात करें तो ये भी मैं आपको यहाँ पे ऑलरेडी दिखा चुका हूँ कि यहाँ पे भी Rakesh Jhunjhunwala ने कितने शेयर खरीदे, चार करोड़ SHARES. मिल जाएगा ये डेटा आपको एनएसई के ऑफिशियल वेबसाइट पे। ये देखिए सेट कर लेता हूँ, ये देखिए झुनझुनवाला राकेश आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। एंड ये कितने SHARES है आपको वो भी एक बार क्रॉस वेरीफाई करना चाहूँगा, चार करोड़, चार के ऊपर सात जीरो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। तो यही कहना चाहूँगा कि ये जो इनका इन्वेस्टमेंट रहता है लंबी अवधि के लिए होता है, तो हम कह सकते हैं एक एडवांटेज वाली पोजीशन आप लोगों को यहाँ पे दोनों स्टॉक में देखने को मिल रही है। सो हम लोग कह सकते हैं कि RJ भी यहाँ पे मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट किस में करते हैं, TATA के शेयर में भी करते हैं। एंड इसका अर्थ ये नहीं कि सर टीसीएस का इन्वेस्टमेंट कभी RJ के नाम के ऊपर देखा नहीं, TATA कंज्यूमर में भी नहीं देखा, मतलब वो खराब है क्या? अरे आपको थोड़ी पता चलेगा, वो एक परसेंट से ज़्यादा होता है तब वो डिस्प्ले हो जाता है, एक परसेंट से नीचे रखते होंगे तो हो सकता है ना अलग अलग बाइफर्केशन करके भी रखते होंगे तो एक परसेंट से नीचे दुनिया को पता नहीं चलना चाहिए, हो सकता है ऐसा। सो ज़रूर हम लोग कह सकते हैं कि यहाँ पे जो ये होल्डिंग डिस्प्ले होता है जब आपकी इन्वेस्टमेंट एक परसेंट से ज़्यादा होती है तब। सो ये तो हो गए दो स्टॉक। एंड अभी आप सभी लोगों को पता है टाइटन कंपनी, ये तो Rakesh Jhunjhunwala की एवरग्रीन फेवरेट कंपनी, आज कितना गिर गया, आ, दो सवा दो परसेंट गिर गया। ठीक है, बेच दे, रिटेल इन्वेस्टर का यही सवाल रहेगा, बेच दे। Rakesh Jhunjhunwala जी को फॉलो करते हैं बट ये नहीं देखते कि कितना टाइम उन्होंने इसको होल्ड किया है। सो ये सीखना है, दो परसेंट नीचे आ गया तो रिटेल इन्वेस्टर भाग जाते हैं। सो टाइटन एवरग्रीन कंपनी, कोई इसमें शक की गुंजाइश ही नहीं है, बहुत ही सॉलिड कंपनी। आज के दिन एक फॉर्मेलिटी कर लेते हैं, क्या परफॉर्मेंस रहा यहाँ पे देख लेते हैं। बारह तारीख को 47% की डिलीवरीज। एंड यहाँ पे भी अगर हम लोग यहाँ पे जाते हैं ग्राफ के ऊपर तो यहाँ पे तो भर भर के शेयर्स आप लोगों को देखने को मिलेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये देखिए इंडिविजुअल, मतलब RJ की भी फेवरेट स्टॉक आप कह सकते हैं कि राकेश झुन-, मतलब TATA के हैं, ये देख लेना, Rakesh Jhunjhunwala, रेखा झुनझुनवाला। सो Rakesh Jhunjhunwala के पास कितने शेयर है, तीन करोड़ नाइन्टी थ्री लैक्स। चलो राउंडेड फिगर ही पकड़ लेते हैं। यहाँ पे भी अगर मैं बात करूँ तो चार करोड़ के आसपास है। अभी आप बोलोगे सर TATA मोटर में ही थे, भाई TATA मोटर की बात अलग है और इसकी बात अलग है, ये कब के खरीदे हुए थे। एंड अगर हम लोग रेखा झुनझुनवाला की भी बात करें तो लगभग एक करोड़ के आसपास। और भी अलग अलग इनके शेयर्स रहेंगे क्योंकि आप सब लोगों को पता है इनकी अलग अलग नाम की कंपनियां भी रहती है, वहाँ से भी वो इन्वेस्ट करते रहेंगे। सो कुल मिला के अगर हम लोग बात करें तो Rakesh Jhunjhunwala की भी अगर आप होल्डिंग देखोगे कौन से शेयर में लॉन्ग टर्म के लिए, ये सब लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है, ये TATA को ही यहाँ पे प्रेफरेंस देते हैं, जो मैं ऑलरेडी आप लोगों को बोल चुका हूँ कि TATA की अगर आप लोग हिरार्की भी देखोगे तो बहुत ही सॉलिड रहती है, उनका मैनेजमेंट भी बहुत ही सॉलिड रहता है, राइट। एंड आप सभी लोगों को भी पता है कि एक TATA की अगर हम लोग बात करें तो एक भरोसा भी हम लोग को देखने को मिल जाता है। पर अगेन इस वीडियो को मोटिवेशन फॉर्म में नहीं लेना है कि चलो अभी भरोसा हो गया कि TATA के शेयर सॉलिड है, Rakesh Jhunjhunwala ने जी भी निवेश कर दिया, कल मार्केट खुलने दो फिर दिखा देता हूँ, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। हमेशा स्लो एंड स्टेडी जाना है। आप लोगों ने देखना चाहिए कौन सा स्टॉक अच्छा कर रहा है। TATA के ऐसे बहुत सारे SHARES हैं जो कि पिछले तीन साल से नेगेटिव रिटर्न दे रहे हैं। सो जैसे मैं बोलता हूँ कि इमोशन मार्केट में काम नहीं करता है, आपको दिमाग जगह पे रख के ठंडे दिमाग से यहाँ पे डिसीजंस लेने हैं। सो सिर्फ मैं आप लोगों को ये इन्फॉर्मेशन देने के लिए वीडियो बनाता हूँ। सो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।